Morning students, today we will discuss about chapter food, chapter 5th food and digestion. Chapter fifth food and digestion में बच्चों इससे पहले हमने फूड के बारे में पढ़ा, न्यूट्रिएंट्स के बारे में पढ़ा। आज हम पढ़ेंगे कि जो फूड होता है जंक फूड क्या होता है, और इसके अलावा हम पढ़ेंगे कि फूड को हमने कुकिंग द फूड, फूड को कैसे पकाना चाहिए। इसके अलावा हम पढ़ेंगे कि फूड पकाते वक्त कुछ टिपिकल टिप्स, कुछ टिप्स हैं उनके बारे में, और फूड प्रिजर्वेशन के बारे में हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो ये है बच्चों जंक फूड। जंक फूड कौन सा होता है बच्चों? कहते हैं ना कि जंक फूड मत खाइए। कौन सा होता है जंक फूड? किसको आप जंक फूड कहते हैं, कौन, उसके बारे में भी अब हम इसमें पढ़ेंगे कि कौन सा होता है junk food. It in today world healthy nutritious food have been replaced by the new food the junk and fast food. ये कहता है कि आज के संसार में जो हेल्दी पौष्टिक आहार था वो किसमें से रिप्लेस हो गया है, बदल गया है, न्यू फूड से बदल गया है। और उस न्यू फूड को क्या, किस, वो न्यू फूड का नाम क्या है, जंक फूड और फास्ट फूड के नाम से जानते हैं। ठीक है, अब इस जंक फूड और फास्ट फूड में क्या शामिल होता है, क्या क्या है, है जिसको हम जंक फूड और फास्ट फूड कहते हैं। It comprise anything that is quick, convenient and fashionable. किसी वह फूड जो क्या होता है, इसमें क्या क्या शामिल होता है, कोई भी जो क्या होता है जल्दी से पक जाता है, सुविधाजनक है और जो फैशनेबल है। ठीक है, जैसे फूड लाइक वेफर है, कोल है, पिज़्ज़ा है, बर्गर है। ठीक है, इन सभी को किसमें, इसी कैटेगरी में हम रखते हैं। खाते हो ना, और आप सबको यही खाना पसंद है, पिज़्ज़ा, बर्गर, चिप्स, कुरकुरे, ये सब किस में आते हैं, जंक फूड में आते हैं। Taking too much junk and fast food can make us put on extra weight. और कहता है कि जंक फूड अगर हम खाते हैं तो उससे क्या हो जाता है, हमारे अंदर मोटापा आ जाता है, एक्स्ट्रा वेट गेन कर लेते हैं, हम भारी हो जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर जो दिखाया गया है ये सारा क्या है बच्चों, जंक फूड ही है। Through though junk food taste good but they do not provide essential nutrients, thus these are not healthy. ये कहता है कि जो जंक फूड होता है वो लग टेस्ट में तो अच्छा होता है, लगता तो हमें टेस्टी है, लेकिन जो एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट है जिन न्यूट्रिएंट्स की, वो न्यूट्रिएंट्स है वो प्रोवाइड नहीं करता है। इसी वजह से जो जंक फूड है वो हेल्दी नहीं है। ओके, इसके बाद नेक्स्ट आता है बच्चों कुकिंग द फूड, कि जो फूड है उसको हम कैसे पकाते हैं। Cooking make the food tasty, soft and easy to digest. कहता है कि जो खाना हम पकाते हैं उससे क्या हो जाता है, जो हमारा फूड है वो कैसा हो जाता है, टेस्टी हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है और उसको हम इजी डाइजेस्ट कर सकते हैं, आसानी से पचा सकते हैं। It also kill kills germs, और वो क्या करता है, जर्म्स को भी मारता है। मीन्स पकाने से क्या हो जाता है कि फ़ूड के अंदर जो जर्म्स हैं वो भी किल हो जाते हैं। Different foods are cooked in different way. जो डिफरेंट टाइप का फ़ूड होता है वो डिफरेंट वे से क्या होता है, पकाया जाता है। They can be boiled, fry, roasted, steamed and baked. इसमें क्या क्या है बच्चों, देखो जैसे बॉइल्ड मीन उबालना, फ्राई फ्राई करना, ठीक है, रोस्ट रोस्टेड होता है भुना भूनना, स्टीम मीन्स होता है कि भाप में पकाना, और बेक्ड मीन भी क्या होता है, पका हुआ, ठीक है। ये सब तरीके हम अपनाते हैं खाना बनाते हैं तब, ठीक है। सम टिप्स वाइल कुकिंग, खाना बनाते वक्त क्या होता है कि कुछ टिप्स बताई गई हैं। To maintain the nutrients while cooking we must remember the following tips. ये कहता है कि अगर खाने के अंदर हमें न्यूट्रिएंट्स रखने हैं, न्यूट्रिएंट्स जैसे कि डिस्ट्रॉय हो जाते हैं खाना पकाते हैं तब, खाना पकाने से कुछ न्यूट्रिएंट्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। जैसे कि हम खाना बनाते हैं तो विटामिन सी होता है, किसमें, खट्टे जो भी सब्सटेंस है, खट्टे पदार्थ हैं उसमें विटामिन सी होता है, लेकिन कुकिंग पकाने की वजह से जो विटामिन सी है वो क्या हो जाता है, डिस्ट्रॉय, नष्ट हो जाता है। तो इसी तरह कहता है कि खाना बनाते हैं, पकाते हैं तब हम उस दौरान क्या होता है, न्यूट्रिएंट्स है वो लॉस हो जाते हैं। तो हमें कुछ टिप्स दिए गए हैं, उनको क्या करना चाहिए, हमें याद रखना चाहिए, जिससे क्या हो कि कुछ न्यूट्रिएंट्स तो हम क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं। फर्स्ट है the water in which pulses are soaked contain nutrients, so it should not be throw away, it should be use in cooking. ये कहता है कि जिसमें हम दाल बहते हैं, ठीक है, दाल भिगोई जाती है तो उसमें क्या होता है कि उस पानी में, जैसे कि दाल भिगो करके रख देते हैं पानी के अंदर, तो उस पानी में भी क्या होते हैं बच्चों, न्यूट्रिएंट्स होते हैं। उस पानी को हमें ऐसे ही फेंकना नहीं चाहिए, खाना बनाने में उसका हमें क्या कर लेना चाहिए, यूज है वो कर लेना चाहिए। ओके, सेकंड है wash vegetables before cutting and peeling and washing after cutting और peeling, remove some of the vitamins and minerals. ये कहता है कि जो वेजिटेबल्स हैं या फ्रूट्स हैं उनको हमें काटने से पहले क्या कर लेना चाहिए, धो लेना चाहिए काटने से पहले, और उसके जो छिलका उतारते हैं तो वो भी पहले वॉश करें, फिर काटें और छिलका उतारें। अगर हम धो करके और फिर क्या कर, धोने के बाद करेंगे, उसके काटेंगे और अगर हम पहले उसको क्या कर लेते हैं, कट कर लेते हैं, पहले छिलके उतार लेते हैं और फिर उसको धोते हैं तो उसके विटामिन्स और मिनरल्स हैं वो क्या हो जाते हैं, लॉस हो जाते हैं। मीन्स पहले वॉश करो, उसके बाद उसको काटो और छीलो। पीलिंग मीन्स क्या होता है, छीलना। ओके, थर्ड है do not over cook और deep fry food, it destroy the nutrients. कहता है कि जो फूड है उसको हमें ज़्यादा नहीं पकाना चाहिए, ज़्यादा पकाने से भी उसके न्यूट्रिएंट्स हैं वो क्या हो जाते हैं, लॉस हो जाते हैं, ठीक है। और डीप फ्राई में जैसे हम फ्राई करते हैं, फ्राई करने में भी क्या होता है, ऑयल, ऑयल में ज़्यादा फ्राई करते हैं तो वो भी क्या होता है बच्चों, हानिकारक होता है।
Use too much spices also decrease the food value. अगर हम ज़्यादा क्या यूज करते हैं, मसाले यूज करते हैं, तो इससे भी जो फूड की वैल्यू है वो क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। टेस्टी बन जाता है लेकिन उसमें जो वैल्यू है फूड की वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आता है बच्चों फूड प्रिजर्वेशन। नेक्स्ट क्या है, फूड प्रिजर्वेशन। और प्रिजर्वेशन का मतलब क्या होता है, संरक्षण, बचाव या रक्षा, कि फूड को हम कैसे ख़राब होने से बचा सकते हैं। ठीक है, तो फूड को ख़राब होने से हम कैसे बचा सकते हैं, जैसे कि हम क्या करते हैं, फ्रिज में रखते हैं। यहाँ पर ये फ्रिज दिखाई, इसमें क्या करते हैं, फ्रिज में रखने से क्या होता है कि फूड प्रिजर्व हो जाता है, फूड ख़राब नहीं होता है। Food preservation is the method to of keeping the food for longer time. कहता है कि फूड प्रिजर्वेशन क्या है, एक मेथड है जिसमें हम फूड को लंबे समय तक रख सकते हैं, लंबे समय तक ख़राब होने से बचा सकते हैं। Both cooked and uncooked food can be preserved. कहता है कि पका हुआ या बिना पका हुआ दोनों टाइप का जो फूड है उसको हम प्रिजर्व कर सकते हैं। ठीक है, to preserve food we generally, कहता है कि जनरली हम फूड को कैसे प्रिजर्व करते हैं, मीन्स फूड को हम ख़राब होने से जनरली कैसे बचाते हैं। तो देखो फर्स्ट बच्चों हम क्या करते हैं कि freeze it as in ice cream और क्रस्टी। सबसे पहले तो हम क्या करते हैं कि जो फ्रीज क्या करते हैं, आइसक्रीम क्या फ्रिज मीन्स जमा देते हैं, आइसक्रीम मीन्स फ्रिज क्या आइसक्रीम की फॉर्म में जमा देते हैं, हम उसको कोल्ड आइसक्रीम जितना टेम्परेचर देते हैं, जिससे क्या होता है कि फूड आइटम है वो ख़राब नहीं होता। वो किसके ऊपर डिपेंड करता है बच्चों, फूड के ऊपर डिपेंड करता है कि किस फूड को आप प्रिजर्व करना चाहते हो, मिल्क को प्रिजर्व करना चाहते हो, कर्ड को प्रिजर्व करना चाहते हो, वेजिटेबल्स को प्रिजर्व करना चाहते हो, फ्रूट्स को प्रिजर्व करना चाहते हो। Okay, can it as it tin food, कहता है कि हम क्या कर सकते हैं, डिब्बे में भी बंद कर सकते हैं। टिन फूड मीन्स डिब्बे में भी क्या, इस डिब्बे में बंद करके भी हम क्या कर सकते हैं, फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं। Salt it as in the pickle, इसके साथ कहता है कि साल्ट, जैसे पिकल में हम साल्ट डालते हैं ऐसे ही साल्ट डाल करके भी हम क्या कर सकते हैं, फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं, क्योंकि साल्ट भी क्या करता है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ होती है बच्चों उसको रोकता है। ठीक है, sweeten it as in jam jelly and chutney, कहता है कि मीठा स्वीट जो मीठे जैसे जैम है, जेली है, चटनी है, उनकी तरह हम मीठा करके भी क्या कर सकते हैं, बचा प्रिजर्व कर सकते हैं। ठीक है, और ऐसा जनरली हम करते हैं, फूड को जनरली प्रिजर्व हम ऐसे करते हैं। Oil it as in pickle, और अचार के अंदर हम क्या डालते हैं, ऑयल डाल के भी क्या करते हैं, उसको प्रिजर्व करते हैं। Dehydrate it, remove water by drying the food. Dehydrate का मतलब होता है बच्चों पानी को बाहर निकालना। डिहाइड्रेशन मीन क्या होता है, पानी बाहर निकालना। तो जैसे कि जो भी फ़ूड है उसको डिहाइड्रेट करके, मीन्स उसको सुखा करके उसका पानी अगर हम निकाल देंगे, पानी को हम निकाल देंगे तो क्या होगा कि जो फ़ूड है वो हमारा क्या होता है, प्रिजर्व हो जाता है। जैसे कि मे हमने क्या यूज करते हैं, ड्राई सूखी मेथी है उसको यूज करते हैं, ठीक है, स्पिनच पालक है उसको सुखा करके यूज करते हैं, तो वो उसको क्या किया, डिहाइड्रेट करके और उसको क्या है सर्दी में सुखा लेते हैं और अब हम यूज करते हैं, तब उसका टाइम नहीं है तब, तो वो डिहाइड्रेट करके मीन्स वाटर को रिमूव करके भी हम क्या कर सकते हैं, फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं। ऐसे ही आप अपने घर में देखते हो पिकल, अचार, अचार में देखते हो ना ऑयल ज़्यादा अमाउंट में रहता है, साल्ट भी रहता है, तो वो किस वजह से डाला जाता है, वो इस वजह से डाला जाता है बच्चों ताकि जो पिकल है वो ख़राब नहीं हो, ठीक है। इसी तरह टिन में भी पैक कर देते हैं, उसमें से जो एयर होती है टिन की बाहर निकाल देते हैं और फिर उसको पैक कर देते हैं, तो उससे भी फूड क्या होता है, प्रिजर्व हो जाता है और उसकी से जो फूड है वो ख़राब नहीं होता है, ठीक है। Food thus preserve last longer, कहता है कि इससे जो फूड है वो लंबे समय तक हम प्रिजर्व करके रख सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बच्चों इतना ही है, आज आप इतना ही पढ़ेंगे, इससे आगे नेक्स्ट टॉपिक हमारा जो digestion ऑफ फूड है वो हम कल डिस्कस करेंगे, ओके। और इस चैप्टर में को कंप्लीट रिवाइज करना बच्चों, इससे पहले हमने क्या पढ़ा है पता ना आपको, फूड के बारे में ही पढ़ा, न्यूट्रिएंट्स के बारे में पढ़ा। न्यूट्रिएंट्स कौन कौन से होते हैं बच्चों? Carbohydrate, protein, fat, vitamins, minerals, water और रफेज, ओके, इनके बारे में पढ़ा। आज हम फूड को, कुकिंग द फूड के बारे में पढ़ा, कुछ क्या पढ़ी, टिप्स पढ़ी कि फूड को कैसे पकाना चाहिए, ठीक है, सम टिप्स वाइल कुकिंग, और उससे साथ साथ हमने क्या पढ़ा, फूड प्रिजर्वेशन, ओके। धन्यवाद बच्चों।